veg manchurian आपने बहुत बार खाए होंगे, aloo manchurian भी खाए होंगे, लेकिन आज मैं आपके लिए cabbage Manchurian की रेसिपी लेके आई हूँ। बिल्कुल होटल रेस्टोरेंट को फेल करेगी और बिल्कुल आसान तरीके से आज इसे हम घर पर ही बनाएंगे। सुपर सॉफ्ट, सुपर टेस्टी और सुपर डिलीशियस।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Deepika और stay healthy with deepika में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो cabbage Manchurian बनाने के लिए मैंने यहाँ एक पत्ता गोभी ले ली है। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मैंने इस, इसको वॉश कर लिया है। एक से दो लेयर मैंने इसके ऊपर की निकाल दी है जो थोड़ी सी डर्टी गंदी हो चुकी थी। और ये देखिए दो हिस्सों में इसे हम कट कर लेंगे ताकि अच्छे से ये ग्रेट हो जाए। अब ये देखिए इसको ग्रेट कैसे करना है। जो ये सबसे मोटे वाले पार्ट्स होते हैं ना, मोटे वाले छेद होते हैं, यहाँ से हमने इसे ग्रेट करना है। आप चाहो तो बिल्कुल बारीक इसे चॉप भी कर सकते हैं अगर ग्रेटर से ग्रेट नहीं करना चाहते। तो ये देखिए मैं सारे की सारी आधी गोभी मैंने इसे अच्छे से ग्रेट कर ली है। अब इसमें हम एक छोटी चम्मच नमक डाल के अच्छे से मिक्स करके 10 मिनट का इसे रेस्ट दे देंगे। तब तक हम बाकी का काम कर लेते हैं ताकि हमारा टाइम वेस्ट बाद में ना हो। तो मैंने यहाँ दो चम्मच टोमेटो केचप की ली है, साथ ही एक से डेढ़ चम्मच मैंने Soya Sauce लिया है, एक चम्मच Red Chilli sauce लिया है और साथ ही एक चम्मच Green Chilli sauce लिया है और इन्हें अच्छे से मिक्स करके साइड में रख देंगे। अब दूसरे बोल में एक चम्मच मैंने यहाँ corn flour लिया है और थोड़ा सा पानी डाल के ऐसे पतला सा इसका घोल बना लेंगे और इसे भी साइड में रख देंगे। यहाँ हमारी 10 से 15 मिनट हो चुकी है और cabbage ने अच्छे से पानी हमारा छोड़ दिया है क्योंकि नमक हमने इसमें डाल दिया था ना, तो ऐसे हाथों से हम निचोड़ के इसका सारा पानी निकाल लेंगे ताकि जब हम बाद में हम इसमें मैदा और corn flour डालें ना तो बहुत सारे उसकी टेस्ट ना आए, cabbage का ही टेस्ट आना चाहिए। और ये जो पानी है ना आप किसी सब्जी वगैरह में डाल सकते हैं, बहुत हेल्दी होता है। ये देखिए सारा का सारा पानी मैंने स्क्वीज़ आउट कर लिया है, या तो आप कॉटन के कपड़े में भी डाल के कर सकते हैं, सारा का सारा एकदम से ही सारा स्क्वीज़ आउट हो जाएगा। अब थोड़ी सी मैंने यहाँ बारीक कट करके ग्रीन चिली डाली है, ब्लैक Pepper Powder डाला है, चाट मसाला डाला है, Red Chilli powder डाला है, नमक और हल्दी डाला है। और अब यहाँ जाएगा दो चम्मच भर के मैदा और साथ ही दो चम्मच भर के यहाँ corn flour जाएगा। अगर आपके पास corn flour नहीं है तो आप चावल का आटा भी इसमें डाल सकते हैं। चावल को घर पे ही आप ग्राइंड करके और इसमें अच्छे से डाल सकते हैं। और ये देखिए अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है और इस तरह से हम बॉल्स बनाएंगे ना तो बहुत अच्छे से हमारी बॉल्स बननी चाहिए। It means हमारा जो मैदा और corn flour डाला ना वो बिल्कुल परफेक्ट डाला है। मैदा और corn flour की क्वांटिटी आप थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर सकते हैं। इस तरह से बॉल्स हमारी बंधनी चाहिए। तो सारी की सारी बॉल्स मैंने ऐसे बना ली है, गोल गोल शेप मैंने दे ली है। आप कोई भी शेप दे सकते हैं, बट नॉर्मली हम गोल शेप में ही Manchurian बनाते हैं।
Oil गर्म होने के लिए मैंने रख दिया था। मीडियम हॉट हमारा ऑयल होना चाहिए, ऐसे कोई टुकड़ा डालें तो एकदम से ऊपर तैर के आना चाहिए। इट मीन्स ऑयल हमारा बिल्कुल अच्छे से गर्म हो चुका है। सारी की सारी बॉल्स इसमें हम डाल देंगे और चार से पाँच मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे इन्हें हम पकने देंगे। साथ ही साथ थोड़ा सा हिलाते भी रहेंगे ताकि अच्छे से हर जगह से ये आ, हमारा फ्राई हो जाए। इन बॉल्स को मैं क्रिस्पी बनाने का राज भी आपको आगे बताऊंगी। तो ये देखिए चार से पाँच minute low to medium flame पे मैंने इन्हें फ्राई होने दिया है और अब इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे और थोड़ा सा हम इन्हें 10 से 15 मिनट का रेस्ट दे देंगे, यानी कि इन्हें हम पहले थोड़ा सा ठंडा करेंगे। उसके बाद क्रिस्पी करने का राज ये है कि ये थोड़े से ठंडे होने के बाद दोबारा से हम डीप फ्राई इन्हें करेंगे। दोबारा डीप फ्राई इसलिए करते हैं ताकि ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो जाए और बहुत ही टेस्टी क्रंच इनके अंदर आए। होटल रेस्टोरेंट में ऐसे ही किया जाता है, 80 टू 90 परसेंट इन्हें फ्राई करके और रख दिया जाता है। और जब भी कोई ऑर्डर आता है ना तो सेकंड फ्राई वो निकालते हैं ताकि बहुत ही अच्छा क्रंची सा और क्रिस्पी सा टेस्ट इनके ऊपर आ जाए। तो ये देखिए आप इनकी साउंड देखिए, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही क्रिस्पी आवाज़ है। और बिल्कुल ये देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, अंदर तक पके हैं बिल्कुल। हमने स्टार्टिंग में जो पकाए थे ना लो टू मीडियम फ्लेम पे, तो ये देखिए बिल्कुल अंदर तक ये पक चुके हैं। अब करते हैं इसकी ग्रेवी की तैयारी। मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच के करीब ऑयल डाला है, गार्लिक पेस्ट डालेंगे, साथ ही मैंने यहाँ जिंजर पेस्ट भी डाल दिया है और इन्हें अच्छे से एक से दो मिनट तक हम चला लेंगे लो फ्लेम पे। अब इसमें जाएगा कुछ कैप्सिकम। मैंने यहाँ पे रेड और येलो और ग्रीन तीनों कलर की कैप्सिकम ली है। आप चाहो तो ग्रीन भी ले सकते हैं अगर आपके पास ये दोनों कलर नहीं है। प्याज को मैंने थोड़ा इस तरीके से कट कर लिया है, साथ ही हरी मिर्च थोड़ा लंबा चॉप करके डाल देंगे और एक से दो मिनट तक इन्हें भी हम पका लेंगे। हल्के हल्के क्रंचीनेस इनके अंदर रहनी चाहिए। अब मैंने कुछ मसाले डाले हैं, जैसे कि हल्का सा नमक डाला है, ब्लैक Pepper Powder डाला है और ये देखिए इन्हें भी हम मिक्स कर देंगे। और साथ ही मैंने जो सॉसेज बनाए थे ना, ये बैटर बना था, वो सारा का सारा इसमें सॉसेज डाल देंगे। साथ ही कॉर्नफ्लोर वाला भी हम इसमें डाल देंगे और इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे, आधा गिलास के करीब, और इसे भी थोड़ा सा चला लेंगे। और जैसे हमने कॉर्नफ्लोर डाला ना, तो ये बहुत ही जल्दी थिकनेस ग्रेवी के अंदर ला देता है। तो ये देखिए बहुत जल्दी एक मिनट के अंदर ही हमारी ग्रेवी है बहुत थिक हो चुकी है। और जब बॉईल आने लग जाए ना तो सारी की सारी बॉल्स इसके अंदर डाल देंगे। ऊपर से थोड़ा सा स्प्रिंग ऑनियन मैंने डाल दिया है। अगर आप ड्राई Manchurian बनाना चाहते हैं तो पानी थोड़ा सा कम डाल लीजिएगा, तो आपके ड्राई Manchurian बनके तैयार हो जाएंगे। मैंने ग्रेवी वाले बनाए हैं और यहाँ हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। प्लेटिंग आपको करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितने टेस्टी, सुपर डिलीशियस और सुपर क्रंची सॉफ्ट अंदर से ऊपर से क्रिस्पी हमारे cabbage Manchurian बनके तैयार हो चुके हैं। ऊपर से थोड़ा सा स्प्रिंग ओनियन को गार्निश मैंने कर दिया है। और ये देखिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ, सुपर सॉफ्ट हमारे बॉल्स बनके तैयार हुए हैं। इस रेसिपी को आप ज़रूर ही ट्राई करना और पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you so much for watching.